आज मैं आपको बताऊंगा basan ki chakki बनाने की बहुत ही सीक्रेट रेसिपी, बिना चाशनी बिना मावा, बहुत कम से पाँच इंग्रेडिएंट्स में बनने वाली basan ki chakki बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बोल लेंगे और इसमें लेंगे हम लगभग डेढ़ कटोरी बेसन। बेसन को हमें चलनी में अच्छे से छानना है ताकि बेसन में है वो अच्छे से एयर हो जाए और वो बिल्कुल इक्वल हो जाए। तो डेढ़ कटोरी हमने बेसन लिया है, इसको अच्छे से छान लेंगे एक बार। बेसन छानने के बाद हम इसमें डालेंगे लगभग दो से तीन चम्मच घी और इसके बाद हमें इसमें डालना है लगभग उतना ही दो चार चम्मच दूध। तो हम इसमें लगभग तीन से चार चम्मच दूध डाल देंगे। दूध और घी डालने से बेसन बहुत ज़्यादा दानेदार हो जाएगा और बेसन थोड़ा मॉइस्ट भी हो जाएगा। अगर हम डायरेक्ट बेसन सेकते हैं तो बिल्कुल नहीं सिकता और जल जाता है, लेकिन बेसन को ऐसे थोड़ा सा दूध और घी पिलाने से बहुत आराम से सिक जाता है। तो इसको हाथ से अच्छे से रब करके हम दानेदार कर लेंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। घी डालने के बाद घी जैसे ही गर्म हो जाए हम इसमें हमारा जो दानेदार बेसन था वो डाल देंगे और इसको लगभग दबाते हुए हमें सात से आठ मिनट तक सेकते रहना है। बेसन को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए सेकना है। बेसन बहुत जल्दी जलना स्टार्ट हो जाता है, इसलिए गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो या मीडियम ही रखनी है और इसको लगातार चलाते रहना है ताकि सारा बेसन इक्वली सिक जाए। तो हम जैसे जैसे बेसन को से, सेकते जाएंगे इसके दाने हैं वो छोटे छोटे हो जाएंगे और इसका जो कलर है वो भी चेंज हो जाएगा। इसको हमें थोड़ा और सेकना है अभी। तो जब तक बेसन सिक रहा है एक दूसरी कढ़ाई में हम डालेंगे लगभग डेढ़ कटोरी चीनी। जितना बेसन था लगभग उतनी ही चीनी लेनी है, इसकी हमें चाशनी नहीं बनानी है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, आधा कटोरी जितना पानी। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑन करके जब तक चीनी मेल्ट होती है इसको पका लेंगे। हमें इसकी चाशनी नहीं बनानी, बस एक बार चीनी को अच्छे से मेल्ट करना है। इसको लगातार चलाते रहना है हमें, क्योंकि चीनी भी बहुत जल्दी जल जाती है। इसमें हमने बहुत कम पानी डाला है। तो जैसे ही चीनी मेल्ट होने स्टार्ट हो जाएगी हम इसमें डालेंगे लगभग एक कटोरी भर के दूध की मलाई। इसमें हमें फ्रेश मलाई यूज़ करनी है, एक दो दिन पुरानी बस, उससे ज़्यादा पुरानी मलाई डालने से उसमें एक स्मेल आ जाती है चक्की में। तो मलाई डाल के हम गैस की फ्लेम को थोड़ा स्लो कर देंगे और इसको चीनी में अच्छे से मिक्स करेंगे। मलाई डालने के बाद हमें इसको लगभग दो से तीन मिनट तक पकाना है। ये बिल्कुल कंडेंस मिल्क जैसा हो जाएगा, झाग झाग आ जाएंगे इसमें। मलाई डालने से होगा कि आधी मलाई इसमें मावा बन जाएगा और आधी मलाई का घी बन जाएगा।
अब हमने जो चीनी और मलाई का मिक्सचर बनाया है वो बेसन में डाल देंगे और गैस की फ्लेम को लो करके इसको लगातार चलाते हुए मिक्स कर देंगे। हमें इसको जब तक पकाना है जब तक बेसन थोड़ा सा गाढ़ा नहीं हो जाता और ये घी नहीं छोड़ देता, क्योंकि हमने इसमें मलाई डाली है तो इसलिए बहुत जल्दी घी छोड़ देगा। इसको बस लगातार चलाते रहना है। तो इसको चलाते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब ये काफ़ी गाढ़ा हो, हो गया है और जो चक्की वाला फॉर्म होता है उसमें आ गया है। फ्लेवर के लिए हमें इसमें डालना है लगभग एक चम्मच इलायची पाउडर। तो अब हमारी basan ki chakki लगभग तैयार है। अब हम एक कोई भी प्लास्टिक का मोल्ड लेंगे जिसको घी से अच्छे से हमने घी ग्रीस कर दिया और इसमें इसको जमा लेंगे। ये 10-15 मिनट में सेट हो जाएगी, उसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार इस रेसिपी से basan ki chakki ज़रूर ट्राई करें।